In continuation with part 1 of chapter 1, let's discuss part 2 of Chartism. उसके बाद क्या होता है कि जैसे ही वो लास्ट पिटिशन जो थी उसका भी एंड हो गया, तो क्या होता है कि ये जो मूवमेंट थी इसके जो ओपोनेंट्स थे ना वो बहुत ज़्यादा डर रहे थे कि ये जो चार्टिस्ट हैं ये ऐसे ही चुप नहीं बैठेंगे, ये जो वर्कर्स हैं ये कुछ ना कुछ करेंगे, कुछ ना कुछ करने की कोशिश करेंगे कि जो पार्लियामेंट है उसमें एक न्यू वे आए इलेक्शन का, ठीक है। वो चाहते थे कि, अ, जो चार्टिस्ट थे वो चाहते थे कि सोसाइटी के अंदर एक टर्न आए, जो टोटल रिवॉल्यूशन कहते हैं ना जिसको, टोटली चेंज आए एक, जो कि ये जो अपोनेंट्स थे इस मोमेंट के ये नहीं चाहते थे कि ऐसा हो, ठीक है। Then उसके बाद 4 नवंबर 1839 को क्या हुआ कि 5000 मेन जो थे ना उन्होंने मा-, अ, मार्च किया न्यूपोर्ट तक, मॉन माउंट शायर, मॉन माउंट शायर तक, अ, मार्च करते करते ये पहुँचे। एंड वहाँ पे ना ये चाहते थे, अ, इन्होंने ट्राई किया कि पूरे के पूरे टाउन पे कंट्रोल, कब्जा जमा ले अपना। तीन वेल नोन चार्टिस्ट थे, जॉन फ्रॉस्ट, विलियम जोन्स और जेफेनिया विलियम्स, ठीक है, John Frost, William Jones and Zephaniah Williams. इन सब ने क्या किया, ये सारे के सारे वेस्टगेट होटल पे गए और वहाँ की जो लोकल अथॉरिटीज़ थी ना वो इनको परेशान करने लग गई बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से क्या हुआ, वहाँ पे आग लग गई एंड 22 लोग मर गए, ठीक है। फिर जो प्रेस्टन था ना लैंकनशायर का, he was the scene of rioting in 1842, वो भी कुछ, अ, इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था, ठीक है। Then comes chartism के सपोर्ट में बहुत सारे लोग थे, बहुत सारा मतलब chartism की वजह से बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक डिप्रेशन आया, लोग जो थे वो भूख से मर रहे थे, जगह जगह पे ना लोग बोल रहे थे कि भाई क्यों हमारे लिए भी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हो, बंद कर दो, छोड़ दो, because आज तक जब भी इतना बड़ा रिवॉल्यूशन चाहिए होता है सोसाइटी में तो सभी लोग उसके अगेंस्ट में होते हैं, क्योंकि इससे बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आता है, ठीक है। तो बस वर्कर्स क्या चाहते थे, अ, उन्होंने ना भूख हड़ताल भी करी थी, स्टार्वेशन वगैरह भी किया था। जो वर्कर्स थे ना वो चाहते थे फेयर डे पे हो, for a fair day labour, एक फेयर डे पेयर हो फेयर लेबर के लिए, ठीक है। अगर हमने अच्छे से काम किया है, पूरा दिन काम किया है, तो हमारी अच्छी सी पेमेंट होनी चाहिए पूरे दिन की, ठीक है। तो क्या होता है कि ये सारे के सारे इश्यूज थे जो बहुत ज़्यादा उस टाइम पे ब्रिटेन में चल रहे थे एंड लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना पड़ रहा था because सबके सब लोग जो थे वो हंगर, स्टारवेशन और डिप्रेशन में बहुत ज़्यादा घुस रहे थे। तो ये जो लेटर जो ये एटीन सेंचुरी थी इसके अंदर बहुत सारे चार्टिस्ट जो थे वो आए, उनके आइडिया शेयर हुए, रिफॉर्म एक्ट्स आए 1867 और एटीन एटीन एटी फोर में, ठीक है। तो हर जगह सिविल अनरेस्ट था, सब डर रहे थे कि क्या होगा क्या होगा, ठीक है। नाउ स्टार्ट करते हैं अब हम chapter number one. Chapter number one का नाम है the condition of England question. ये जो condition of England question है ये एक फ्रेज था जो कि थॉमस कार्लाइल ने दिया था 1839 में, ताकि वो डिस्क्राइब कर सके English वर्किंग क्लास की कंडीशंस को जो कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम पे चल रही थी। ओके, एंड डिवीजन हो रहा था सोसाइटी का, पॉवर्टी जो थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही थी, लोगों के ना माइंड में सिर्फ और सिर्फ पॉवर्टी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे एंड लोग जो थे मेजॉरिटी ऑफ जो ब्रिटेन था वो पुअर पीपल से भरा हुआ था, ठीक है। तो इस टाइम पे यही जो रिफॉर्म एक्ट थे वो भी आए। रिफॉर्म एक्ट जो था 1832 का, जिसको माना नहीं गया, रिजेक्ट हो गया था वो। तो ये सब भी चीज़ें थी जिसकी वजह से ये condition of England question Thomas Carlyle जो फ्रेज़ है, थॉमस कार्लाइल ने ये एक फ्रेज़ दिया कि किस टाइप की कंडीशन चल रही है, लोग समझ नहीं आ रहा कि अच्छाई चल रही है बुराई चल रही है इन England में, क्या चल क्या रहा है, कुछ लोग मर रहे हैं, कुछ लोग स्टार्व कर रहे हैं, कुछ लोग खुश हैं, जो गवर्नमेंट है वो अपना देख रही है, सब लोग अपना अपना देख रहे हैं, तो ये चल क्या रहा है, क्या कंडीशन है England की, ठीक है, एग्जैक्टली क्या कंडीशन है England की। फिर वो बोलता है कि थोड़ा गुस्से में, फिर वो बोलता है कि ये जो विग्स और टोरीज हैं इन्होंने अपनी अपनी जगहें ऑक्यूपाई कर रखी है। और जो जॉन प्रेस्ट है उसने ये चीज़ लिखी कि जो मिडल है structure, the middle of structural changes in the economy which led many to question whether the country had taken a wrong turning. जो जॉन प्रेस्ट है ये एक हिस्टोरियन था, इसने बोला कि क्या कंट्री ने एक रॉन्ग टर्निंग तो नहीं ले ली, मीन्स कि कुछ ऐसा इतना बड़ा रिवॉल्यूशन क्रिएट होने की वजह से कुछ गलत तो नहीं हो जाएगा अगर ऐसा कुछ होता है तो। इसके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन थे इस चीज़ से रिलेटेड कि क्या ये रिवॉल्यूशन कुछ अच्छा कर पाएगा, क्या ये नहीं कर पाएगा, क्या जो गवर्नमेंट है वो सही कर रही है इनकी बात ना मान के। इन मेरे को लगता है कि जो गवर्नमेंट है उसको इनकी बात मान लेनी चाहिए। क्या हमेशा पॉवर्टी ही रहेगी?
England के अंदर? क्या जो मैन्युफैक्चरिंग टाउन्स हैं उनसे हम हमेशा इंपोर्ट करते रहेंगे सारी चीज़ें? मतलब हमें क्या आ, हमेशा हर एक चीज़ के लिए इंपोर्ट पे अगर बाहर से सामान आया बाहर किसी दूसरी कंट्री से तो हम खा लेंगे, पहन लेंगे, ओढ़ लेंगे, वरना क्या हम हमेशा मतलब उन्हीं पे डिपेंड रहे? हो सकता है कभी उनकी इकॉनमी ख़राब हो जाए जिसकी वजह से इम्पोर्ट ना कर पाए वो लोग, फिर हमारी इकॉनमी ख़राब। ठीक है, तो इम्पोर्ट के लिए हमें फूड जो इम्पोर्ट होता है फूड मटेरियल्स और क्लोथिंग वगैरह का और रॉ मटेरियल्स का, उन सब के ऊपर क्या हमें ऐसा सेफ है कि हम दूसरे लोगों पे डिपेंडेंट रहें, दूसरी कंट्रीज़ पे डिपेंडेंट रहें? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि फॉर एग्जांपल कि वहाँ से शिप्स आ रही हो, चलो उस इकॉनमी में कुछ प्रॉब्लम ना हुई हो, उस कंट्री में कुछ प्रॉब्लम ना हुई हो, लेकिन वहाँ से शिप आ रही हो सामान लेके एंड सडनली क्या हो, वो डूब जाए सीज के अंदर। ठीक है, तो ये सारी की सारी कंडीशंस थी England की जो कि लोगों के माइंड में या जॉन प्रेस्ट के माइंड में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस डाल रही थी। इसके बैकग्राउंड की बात की जाए तो ये फ्रेज जो था ये कार्लाइल ने दिया था chartism के लिए 1839 में, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा डिबेट्स हुई। ठीक है, स्पिरिचुअल से रिलेटेड, मटेरियल फाउंडेशन से रिलेटेड जो भी England के अंदर चल रहा था सबसे रिलेटेड बहुत ज़्यादा बातें वगैरह हुई कि भाई क्यों ये क्या चल रहा है England में। ठीक है, then बहुत सारे राइटर्स भी निकल के आए जैसे कि Benjamin Disraeli, Elizabeth Gaskell, Charles Dickens, Charles Kingsley. तो इन सबने भी बहुत ज़्यादा नॉवेल्स वगैरह लिखी ताकि ये लोगों के अंदर जो ये two nations two nations theme जो चल रही थी रिच और पुअर की, मतलब दो नेशन बट गए थे ना एक में ही, मतलब रिच और पुअर, तो इन सबने भी बहुत ज़्यादा कोशिश करी, न्यू न्यू राइटर्स आए उन्होंने भी बहुत ज़्यादा कोशिश करी ताकि जो रीडिंग पब्लिक है वो इसे पढ़े एंड उसके बाद उनका माइंड अवेकन हो कि ऐसा कुछ नहीं होता रिच और पुअर वाला केस, हम सब ह्यूमंस हैं, हम सबकी मदद करनी चाहिए। सोशली पॉलिटिकली ये बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस डालना चाहते थे लोगों पे लिटरेचर, ताकि वो रीड कर करके और इम्पोर्टेंस समझे सोशल और पॉलिटिकल वैल्यूज़ की कि पब्लिक एक होती है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाओ या गवर्नमेंट के फेवर में जाओ, ऐसे आधे लोग फेवर में और आधे लोग अगेंस्ट में नहीं जा सकते। ठीक है, तो इन्होंने बहुत ज़्यादा ट्राई किया, बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स भी आए जिन्होंने ट्राई किया, जैसे कि रस्किन बॉन्ड था, विलियम मॉरिस था। ठीक है, then जो कार्लाइल था ना वो ये बोलता है कि Condition of England जो क्वेश्चन है ना इसकी वजह से बहुत ज़्यादा वो दया दिखाता है, सिंपैथी दिखाता है पुअर लोगों के लिए और जो इंडस्ट्रियल क्लास है, जो वर्किंग क्लास है ना England की, उन लोगों के लिए कि तुम सारे तो लड़ लड़ के हो जाओगे भाई, जो एग्जैक्टली जो पुअर हैं वो और ज़्यादा पुअर हो जाएंगे वॉर वगैरह के बाद, लड़ाई वगैरह के बाद, और जो वर्किंग क्लास है जो बिल्कुल बहुत ज़्यादा जिनके पास एक रोटी मुश्किल से आती है खाने के लिए, वो क्या कर लेंगे लड़ाई के बाद। ठीक है, तो वो बोलता है कि ये जो इंडस्ट्रियलिज्म है, ये जो एरिस्टोक्रेसी है ना, ये एक डिसीज़ है जो कि अंदर ही अंदर England को खाए जा रही है तो बंद कर दो ये लड़ाइयाँ वगैरह, जो सोशल लिविंग कंडीशंस हैं इससे कुछ भी इम्प्रूव नहीं होने वाला, सिर्फ कुछ ना कुछ चीज़ ख़राब होगी, तुम्हारी लिविंग कंडीशंस जो है वो ख़राब होंगी। और, अ, ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है या ये जो भी चीज़ है ये एक डिसीज़ है, इसको बंद कर दो, ये जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन वगैरह चल रही है, क्योंकि इसने कार्लाइल ने ना ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन बहुत ही गौर से स्टडी की है, बहुत अच्छे से स्टडी की है, ठीक है। तो ना इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा, अ, डर रहा था कि आगे जाके पता नहीं क्या होगा। तो ये बोलता है कि chartism है ना, ये उस डिसीज़ का जो इंडस्ट्रियलाइजेशन या जो कैपिटलिज्म चल रहा है ब्रिटेन में, England में, वो किस चीज़ की, वो एक डिसीज़ है, ठीक है। एंड जो chartism है वो उस डिसीज़ का, इंडस्ट्रियलाइजेशन या कैपिटलिज्म का एक सिम्टम है, ओके। तो जिसकी वजह से ये जो हमें पता चल रहा है कि हाँ कुछ ना कुछ हो रहा है, तो वो बोलता है कि इस डिसीज़ का एक ही क्योर है, एक ही समाधान है, that is a real aristocracy, ठीक है। एक रियल एरिस्टोक्रेसी लेके आओ जिसके अंदर ना कोई पुअर हो ना कोई अपर हो, अनक्लास्ड एरिस्टोक्रेसी हो, जिसके अंदर कोई भी लैंड ओइंग एरिस्टोक्रेसी ना हो या वर्किंग एरिस्टोक्रेसी ना हो, सबके सब इक्वल राइट्स पे रहें, सबके सब एक इक्वल उस पे रहें, अ, ओहदे पे, पोजीशन पे।